दोस्तों यार अभी ओला की Electric Scooter में 25,000 का डिस्काउंट चल रहा है, लेकिन यार 1 April 2024 के बाद प्राइस इसकी चेंज होकर 38,000 से लेकर 40,000 तक प्राइस बढ़ सकती है। तो क्या आपको 31 March 2024 से पहले Electric Scooter लेना चाहिए या 1 April के बाद लेना चाहिए? ये कंफ्यूजन आपका इस वीडियो को देखने के बाद दूर होने वाला है। एंड क्या सच में Electric Scooter सस्ते हुए हैं या कस्टमर को पागल किया जा रहा है, फेम 3 की प्राइस बढ़ने वाली है बढ़ने वाली है, ये सब कुछ कंफ्यूजन आपका क्लियर करने की कोशिश हमारे रहने वाली है। इस वीडियो को पूरा जरूर से जरूर देखना, इस पर डिटेल में कोई भी बात नहीं कर रहा है। तो देखो यार सबसे पहले बात करते हैं अगर 31 March 2024 तक Electric Scooter का क्या सीन रहने वाला है, उसके बाद हम 1 April के बाद का सीन क्या रहेगा उसके ऊपर बात करेंगे। 31 March तक सभी Electric Scooter में अच्छा खासा डिस्काउंट देखने को मिला है, लेकिन ये क्यों मिला है? क्योंकि सबसे पहले तो फर्स्ट फेम 2 की सब्सिडी खत्म होने वाली है, इसीलिए इन्होंने प्राइस कम किए हैं। एंड दूसरी तरफ बोला जा रहा है कि Electric Scooter की जो बैटरी है उसमें 40% की प्राइस ड्रॉप देखने को मिले है, मतलब बाहर से जो लिथियम आयन बैटरी आती है वहां से ही रेट कम हुए हैं। तो कस्टमर को तो कंफ्यूजन अभी भी है कि यार बैटरी के कॉस्ट भी कम हुए हैं और फेम 2 खत्म होने के बाद फेम 3 नहीं आएगी, मतलब आपको दोनों तरफ से फायदा होने वाला है, ऐसा भी कंफ्यूजन है। लेकिन रुको रुको रुको, वैसी कुछ बात नहीं दोस्तों। अगर आपका बजट है, अभी आपको लेना है तो आपको इस टाइम पर सभी Electric Scooter में डिस्काउंट चल रहा है, आप ले सकते हो, नो डाउट, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आपका प्लानिंग है कि यार 1 April के बाद और भी प्राइस कम हो सकती है, तो वो आप दिमाग से हटा दो, क्योंकि फेम 2 की जो सब्सिडी है उस हिसाब से फेम 3 में सब्सिडी कम होने वाली है, जो कि हम आगे बात करेंगे। और रही बात बैटरीज की, तो वो बैटरीज में प्राइस ड्रॉप ऊपर से हुआ है, लेकिन electric scooter brand directly discount 40% का नहीं देने वाली है। तो अगर आपका प्लानिंग है लेना है तो अभी इसी टाइम आप ले सकते हो, काफी कम प्राइस हुए हैं। लास्ट 1 ईयर से अगर हम देखते हैं तो उसके आसपास इसकी प्राइसिंग आ चुकी है। लेकिन अगर आप ओला के Electric Scooter ले रहे हो या कोई ब्रांड की ले रहे हो तो सबसे पहले सर्विस जरूर देखना, ऐसा नहीं कि कम प्राइस में मिल रहा है तो ले लो, आगे जाकर आपको प्रॉब्लम कुछ भी आता है तो सर्विस ना मिलने पर वो Electric Scooter कुछ काम की नहीं होने वाली है। ऐसी 1-2 महीने 3 महीने पड़ी रहेगी एंड आपके दिमाग में टेंशन चालू रहेगा। अगर आपने प्लानिंग किया है कोई Electric Scooter लेने का तो कमेंट करके जरूर बताना। इस पर हमारे काफी व्यूअर्स कमेंट देखने के बाद बोलेंगे कि यार इस पर अच्छी सर्विस है नहीं है, उससे आपको थोड़ा सा आइडिया आ सकता है। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट 1 April 2024 के बाद Electric Scooter लेने का क्या सीन रहेगा। सबसे पहले तो फेम 2 सब्सिडी खत्म होगी, फेम 3 की नई सब्सिडी आएगी, तो यहाँ से गाइज नया खेल शुरू होता है। 1 April 2024 के बाद नए प्राइस आएंगी, लेकिन नई प्राइस कितनी बढ़ेगी, काफी कस्टमर को लग रहा है कि यार 40,000 बढ़ेगा, 30,000 बढ़ेगा, क्योंकि ऐसे वीडियोस यूट्यूब पर है। लेकिन यार दोस्तों देखो, सबसे पहले जो बैटरी का कॉस्ट कम हुआ है वो सीधा सीधा कंपनी कस्टमर को नहीं देगी उतना कम करके। एंड फेम 2 की सब्सिडी खत्म होने के बाद फेम 3 नई सब्सिडी आने के बाद प्राइसिंग थोड़ी सी बढ़ेगी, लेकिन इतनी भी ज़्यादा प्राइस नहीं बढ़ेगी। ज़्यादा से ज़्यादा अगर example Ola S one pro अभी एक लाख तीस हजार रुपए में आती है एक शोरूम, तो वो आपको एक लाख चालीस हजार तक देखने को मिल सकती है। अगर बैटरीज के जो प्राइसिंग कम होने के बाद कस्टमर को कंपनी कुछ डिस्काउंट देती है तो कुछ आपको पाँच दस हजार का डिफरेंट देखने को मिल सकता है, वो भी ज्यादा से ज्यादा। लेकिन हंड्रेड परसेंटली ये बात कंफर्म है कि electric scooter की प्राइस बढ़ेगी या कम होगी, मतलब कितने परसेंटेज आपको फेम 2 में जो सब्सिडी मिलती थी वो खत्म होके फेम 3 में कितनी परसेंटेज मिलेगी, वो गवर्नमेंट का जो बजट है वो अनाउंसमेंट मार्च महीने के एंडिंग तक आपको देखने को मिल सकता है। तो अगर आपको सबसे पहले जानना है कि यार क्या फेम 3 की अपडेट आई है, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल को ऑल कर दीजिए। सबसे पहले मैं वीडियो डालने की कोशिश करूंगा, तो आप यहाँ पर पागल ना बने दोस्तों। अगर आपको लेना है तो अभी ले सकते हो, अगर आपके पास बजट नहीं है तो आप आगे जाकर भी ले सकते हो। ऐसा नहीं कि बहुत प्राइस बढ़ेगा। ब्रांड को अपने Electric Scooter सेल करने को ज्यादा मार्जिन पर ये काम नहीं कर सकता, क्योंकि अभी इंडियन मार्केट में Electric Scooter चलना चालू हो चुका है। प्राइस बहुत बढ़ेगा तो इसको कोई भी नहीं लेने वाला है। ऑलरेडी आईसी इंजन से Electric Scooter काफी महंगे हैं। तो फाइनल मेरा तो कंक्लूजन यही है दोस्तों कि अगर आपको 31 मार्च तक कोई Electric Scooter लेनी है तो आप अभी भी ले सकते हो, अच्छी प्राइस है। लेकिन 1 April 2024 के बाद प्राइसिंग में थोड़ा सा आपको डिफरेंट देखने को मिल सकता है, बट वो ज्यादा नहीं रहेगा। लेकिन आगे का किसी को पता नहीं है। सो आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर से जरूर बताना। I hope आपका जो कंफ्यूजन था वो कम्प्लीटली मैंने क्लियर करने की कोशिश की है। फिर भी अगर कुछ कंफ्यूजन रहता है तो आप कमेंट करके जरूर बताना, मैं हर कमेंट का रिप्लाई देता हूँ। तो चलिए यार दोस्तों, मिलते हैं इसे नेक्स्ट वीडियो में स्पेशल इलेक्ट्रिक यूट्यूब चैनल पर, ride with mayur चैनल पर।